नमस्कार दोस्तों, मैं वैभव आपका Horizon Academy में स्वागत करता हूँ। Metrology एंड क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर ऑलरेडी मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट अवेलेबल है। अगर आप आपके कंसेप्ट क्लियर करना चाहते हो तो पहले आप पूरे मेरे वीडियो देख लीजिए। फिर आज का जो वीडियो है ये वीडियो MCQ based है। जैसे COVID -19 की वजह से जो एग्ज़ाम्स है ऑनलाइन हो रही है और उसमें MCQ based exams है, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, ये वीडियो प्रिपेयर कर रहा हूँ। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं कि आपका जो फर्स्ट चैप्टर है introduction to metrology, उसके ऊपर मैंने कुछ एमसीक्यूज़ निकाले हैं, वो डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो आपका पहला एमसीक्यू है, when using a micrometer constant measuring pressure can be obtained by using the. Micrometer में कैसे रहता है कि आपको जैसे पता ही है, माइक्रोमीटर कुछ इस तरह से रहता है। यहाँ पे, यहाँ पे आपका स्लीव रहता है, फिर यहाँ पे आगे आपका ये स्लीव है और ये रैचेट है। और आप क्या करते हो, यहाँ पे फिक्स एनविल रहता है, यहाँ पे मूवेबल एनविल रहता है। और आप क्या करते हो, यहाँ पे आपका जॉब होल्ड करते हो यहाँ पे, ठीक है। ये माइक्रोमीटर का एक कंस्ट्रक्शन है। तो उनका बोलने का मतलब है कि कांस्टेंट मेजरिंग प्रेशर आप कैसे ये करते हो, अटेंड करते हो। जैसे वर्नियर में क्या है, वर्नियर में दो जॉज रहते हैं और आप उसको उसका प्रेशर कम ज़्यादा करके अगर कोई पर्सन वो जॉब को होल्ड करते टाइम अगर वो ज़्यादा प्रेस करेगा तो वो आपका मेजरमेंट चेंज हो सकता है। लेकिन माइक्रोमीटर में क्या है, ऐसे पॉसिबल नहीं है। आप क्या करते हो, पहले जॉब होल्ड करते हो, पहले स्लीव से आप क्या करते हो, रोटेट करते हो। जैसे ये जो आपका मूवेबल ये है एनविल, ये जॉब के नज़दीक आता है तो आप क्या करते हो, ये रैचेट है ना, या रैचेट से उसको रोटेट करते हो। फिर एक पर्टिकुलर यूनिफॉर्म प्रेशर आने के बाद क्या हो जाता है, यह रैचेट स्लिप हो जाता है। यहाँ पे स्लिप हो जाके बाद में आपको क्या आती है, एक आवाज़ आती है टिक बोल के ऐसे, तो उसको आपको क्या करना है, वहाँ पे रुक जाना है। तो इसकी वजह से क्या होता है, एक यूनिफॉर्म मेजरिंग प्रेशर आपके माइक्रोमीटर से आ जाता है। तो आपका मेन आपका आंसर क्या रहेगा, रैचेट है, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, the diameter of finish shaft can be checked with. Consider करिए एक शाफ्ट है, उसको आपने क्या किया है, फिनिश किया है, कंसिडर कर लिया आपने उसको टर्निंग किया है और उसको आपका क्या करना है, उसको आपका डायमीटर मेजर करना है। तो आप कैसे मेजर कर सकते हो, कॉम्बिनेशन सेट नहीं, कॉम्बिनेशन सेट तो एंगल के लिए होता है। स्लिप गेज एक हाइट बना के आप उसको क्या कर सकते हो, खाली स्लिप गेज का यूज़ करके आप कुछ भी नहीं कर सकते हो। आपको क्या करना पड़ता है, उसके साथ साइन बार का भी यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। फिर अगला है हाइट गेज और micrometer screw gauge. Micrometer screw gauge तो नहीं यूज़ होगा, ठीक है, क्योंकि उसका, उसका पिच मेजरमेंट के लिए यूज़ होता है। तो आपका आंसर क्या रहेगा, हाइट गेज। आप क्या कर सकते हो, सरफेस प्लेट पे आपका जो जॉब है उसको रख दो यहाँ पे, आपका यहाँ पे क्या रहेगा, हाइट गेज रहेगा। हाइट गेज का जो ऊपर का ये है, इसको आप यहाँ पे ऐसे रख के आप क्या कर सकते हो, आपका मेजरमेंट कर सकते हो।
The least count of vernier is, अभी वर्नियर का लीस्ट काउंट आपको ये तो पूरे पता ही होना चाहिए कि किसका लीस्ट काउंट क्या है। वर्नियर का लीस्ट काउंट क्या है, देखो पॉइंट ज़ीरो वन नहीं, पॉइंट ज़ीरो वन मतलब पॉइंट वन है। आपको पता होना चाहिए कि एक माइक्रॉन मतलब कितना होता है, एक माइक्रॉन मतलब पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन रहता है। दस माइक्रॉन मतलब कितना रहेगा, पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। तो ये नहीं है पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन, एक माइक्रॉन इतना कम तो लिस्ट काउंट नहीं होता है, तो ये भी नहीं है पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू, तो आपका आंसर क्या है, ये आपका आंसर है पॉइंट ज़ीरो टू। इसके साथ ही माइक्रोमीटर का भी आप पता कर सकते हो, माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट है पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है, मतलब दस माइक्रॉन। फिर इसके बाद है question included angle of V block 90 degree, 30 degree, 45 degree और 60 डिग्री। पहले तो आपको ये पता चलना होना चाहिए कि वी ब्लॉक क्या होता है। वी ब्लॉक एक इस तरह से होता है वी ब्लॉक, और आपको क्या पूछा है, ये दोनों, ये दोनों के बीच का ये जो एंगल है ये पूछा है कितना रहता है। कभी वी ब्लॉक दो टाइप में होते हैं, टाइप ए और टाइप बी के हिसाब से होते हैं। और वी ब्लॉक का यूज़ क्या होता है कि आपका कंसिडर किया सर्कुलर जॉब है उसको होल्ड करने के लिए यहाँ पे होता है। उसको अगर आप जॉब को यहाँ पे डायल इंडिकेटर रख के आप इसको रोटेट करोगे तो आपको इसका राउंडनेस भी पता चलता है। कभी कभी आपको अगर जॉब होल्ड करना है तो आप वी ब्लॉक को ऐसे वर्टिकल इसमें रख के आप उसको सरफेस प्लेट पर रख के यहाँ पे जॉब उसको होल्ड कर सकते हैं यहाँ पे। तो एंगल क्या रहेगा, अभी देखो थर्टी डिग्री नहीं है, फोर्टी फाइव डिग्री भी नहीं है, सिक्सटी डिग्री भी नहीं है, तो आपका एंगल होता है नाइन्टी डिग्री। उसके साथ और एक बता देता हूँ कि मार्केट में वन ट्वेंटी डिग्री के भी वी ब्लॉक्स अवेलेबल है, लेकिन अगर आपके आंसर में नाइन्टी डिग्री नहीं है तो आपको वन ट्वेंटी डिग्री देखना है। फिर नेक्स्ट है आपका which of the following is not correct about wavelength standard. Wavelength standard क्या होता है कि जैसे आपको पता है लाइन स्टैंडर्ड है एंड स्टैंडर्ड क्या है कि धीरे धीरे क्या हो जाता है, लाइन स्टैंडर्ड मतलब आपका स्केल है और एंड स्टैंडर्ड मतलब आपका वर्नियर है। तो क्या हो जाता है धीरे धीरे आपका जो स्केल है, स्केल बेसिकली यहाँ पे आपका जो कॉर्नर्स है वहाँ पे क्या हो जाती है वो ख़राब हो जाती है। सेम वर्नियर क्या क्या होता है, वर्नियर के जो जॉज होते हैं ना, आप जॉज के बीच में क्या करते हो, जॉब होल्ड करते हो, तो ये जॉज वियर आउट हो जाते हैं। लेकिन वेवलेंथ स्टैंडर्ड क्या है कि एक फिजिकल स्टैंडर्ड नहीं है, आप उसको तो वो डैमेज भी नहीं हो सकता है, ठीक है। इज़ नॉट करेक्ट है, कौन सा है कि जो नॉट करेक्ट है, तो इसमें क्या किया है उन्होंने, wavelength of monochromatic light is an invariable unit of length, बराबर है। Wavelength standard are physical standard. अभी देखो आपका ये स्केल जो है ये फिजिकल स्टैंडर्ड है, ये भी फिजिकल स्टैंडर्ड है, लेकिन उसके बाद it is a reproducible standard, okay, ये भी बराबर है। It is natural unit of length, ये भी बराबर है। तो ये बेसिकली ये जो है आपका, ये आपका आंसर है कि ये क्या है, फिजिकल स्टैंडर्ड नहीं है ये, इसको आपको प्रिजर्व करके रखने की ज़रूरत नहीं है। Which of the following is incorrect about micrometer. अभी इसमें क्या है कि उन्होंने अलग-अलग, अ, इसके लिए आपको माइक्रोमीटर का पूरा बेसिक पता होना ज़रूरी है। जैसे thimble and barrel should have dull finish, total travel, total travel to the measuring spindle is called measuring range. अभी रेंज कैसी होती है देखो, माइक्रोमीटर का एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि माइक्रोमीटर का जो मेजरिंग ये होता है, मतलब अभी कौन सा भी माइक्रोमीटर ले ले, ज़ीरो टू ट्वेंटी फाइव ले लो, ऐसी रेंज होती है, ट्वेंटी फाइव टू फिफ्टी ले लो, फिर फिफ्टी टू सेवेंटी फाइव ले लो। तो क्या होता है, हर एक का जो है मेजरिंग रेंज कितना है, ट्वेंटी फाइव है। तो graduated surface diameter of barrel should be five M M, screw has ten to twenty threads per centimetre. अभी उन्होंने बोला है कि क्या सही नहीं है, इनकरेक्ट, आपको क्या निकालना है, इसका इनकरेक्ट निकालना है। तो इसमें क्या है, ये आपका ये आंसर है कि आपका जो, आपका जो बैरल है, आपको स्लीव भी कहते हैं, थिम्बल और बैरल, उसके ऊपर अभी क्या होता है, एक थिम्बल होता है, इसके ऊपर यहाँ पे ऐसे ग्रेजुएशंस होते हैं और इसके ऊपर यहाँ पे ऐसे ग्रेजुएशंस होते हैं। तो वो बोल रहे हैं कि इसको क्या होती है, डल फिनिश होती है, ऐसे पॉसिबल नहीं है। आपको अगर यहाँ पे लाइंस मेजर करनी है तो यहाँ पे स्मूथ ही फिनिश होनी चाहिए, ठीक है। तो आपका आंसर ये है। तो ये ऐसा वीडियो था, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि और मैं आपको MCQ के वीडियो लाता रहूँगा। Thank you.